गुद मॉर्निंग इस्टूडेंट्स अभी हमारा ये इस्ट्री का जो आपका चल रहा है इतिहास से समंदे जो चेप्टर्स चल रहे हैं हमारे उनी में आगे विवेने तरीके के आपने अभी आंदोलों के बारे में बढ़ रहे थे इसी शुंख्रा में एक और आंदोलों के पीछे एक तरीके से हम कह सकते हैं कि ये एक ऐसा आंदोलन था जो पूरी तरीके से मुस्लिम धर्मसुधारत को द्वारत चलाये गया था इसके बारे में थोड़ा सा हम देखते हैं कि क्या है ये आपका खिलाफत आंदोलन तो खिलाफत आंदोलन उनीस सो इस्पी में किया और यह एक ऐसा अंदोलन था जिसमें महात्मा गांधी ने हिंदूों से आवान किया था कि वह मुसल्मानों का साथ हैं क्यों कि उससे पहले कई सारी ऐसी घटनाएं हो गई थी जिसकी बज़े से जो हिंदू और मुसल्मान जो दोनों ही अंग्रेजों के खिलाप हो गए थे क् अंग्रेजों जो डुद्धिय विश्व दिजब वह था उसके बाद जो भारती जनता थी उसको ऐसा विश्वास था या भारते निताओं को ऐसा लग रहा था कि अंग्रेज सरकार जो है वो कुछ भारतियों के लिए कुछ नए सुधार करेगी या नए तरीके की किसी करेगी लेकिन हुआ उसका उल्डा और अंग्रेजों ने और भी ज्यादा स्रिक्ट हो करके या और भी ज्यादा अपना कड़ा रुख अपनाते हुए कुछ दमनकारी नीतियों को अपनाया जिसकी वज़े से हिंदू और मुसल्मान दोनों ही तरह की नेताओं में या दोनो अपनाया जाते हैं तो 1919 में डॉक्टर अंसारी के नेतत्यू में एक सिस्ट मंडल यानि कुछ लोगों का एक समूँ बाइसराय से मिलने के लिए गया लेकिन उसका कोई परणाम नहीं निकला क्योंकि बाइसराय ने डॉक्टर अंसारी के नेतत्यू में गय हुए शिस्ट मं इस तरीके से इस खिलाफत आंदोलन को जो अंग्रेजों के विरुध एक आक्रोश की रूप में इस इफ्रुवात हुई थी उसे पूरी तरीके से जो बल था वो मिला था रागवचारी के अद्रिक्षता में स्वाराज जी जो नोने अपना एक आंदोलन चलाने की बात कही थी उसी के साथ साथ इसमें खिलाफत का प्रश्ण भी जोड दिया गया और इस तरीके से खिलाफत आंदोलन भी एक आंदोलन के रूप में अंग्रेजों के सामने विरोश रूप प्रकट हो गया अभी हम बात कर रहे थे खिलाफ़त अंदूनन के कारण क्या थे क्यों ये खिलाफ़त अंदूनन शुरू किया गया था तो जैसे देख रहे हैं आप कि भारती मुसल्मान तुर्की के प्रति होने वाले विहार से छुप्द थे अभी मैंने आपसे बताया कि जो दुद्य तुर्की उनके उस खराब विहार से त्रस्त हो चुका था क्योंकि जो प्रथम विश्युदि के बाद दोरान बटिश पतान मंत्री लॉयड जार्ज जो थे उन्होंने उन दो आश्वाशन दिये थे तुर्की वासियों को कि सबसे पहली बात कि युद्धो परांत तुर्की को आत्म डड़ने का अधिकार होगा कि जब युद्ध खतम हो जाएगा उसके बाद जो तर्की है उसको पूरी तरीके से अपना आत्म ड़ने लेने का अधिकार दिया जाएगा और दूसरा वहां के खलीफा की इस्तिति के बारे में ब्रटन कोई हस्तक शेप नहीं करेगा और दूसरी बात यह थी कि जो तर्की कर जो खलीफा था उसकी इस्तिति एज इट बनी रहेगी यानि उसका जो पद है उसको किसी भी तरीके से निरस्थ करने में या घटाने में किसी भी तरीके से जो ब्रटिश शरकार सरक वो अपने इन दोनों आस्वाशनों से वुकर गई और फल सरूप जो टर्की की जो हालत थी वो ऐसी हो गई कि वो अंग्रेजों के खिलाफ अपने आपको बहुत ही असाहय महसूस करने लगे भारतियों मुसल्मानों को तर्की के प्रती होने वाले अंग्रेजों का ये जो बि पूरी तरीके से बिटिश सरकार के अपने आस्वाशनों से मुकर जाने की बज़े से अंग्र जो भारतियों मुसल्मान थे उनमें एक आक्रोच पैदा हुआ और इस तरीके से उन्होंने संगठित होकर के एक आंदोलन की शुरुआत करने का प्रयास किया जिसे महात्मा गं जो खिलाफत आंदोलन जिसकी बज़े से हुआ था अब हम बात करते हैं कि इस आंदोलन के प्रभाव क्या हुए थे या इसका क्या प्रभाव पड़ा था तो खिलाफत आंदोलन जो की टर्की की जो हलत थी उसकी बज़े से भारतियों मुसल्मानों में उप्चे हुए जो अक्रोश था उसकी एक पढ़निती थी या एक तरीके से हम यह कह सकते हैं कि उसका परिणाम था यह कि भारतिय मुसल्मान अग्रेजों के खिलाफ हो गए थे और उन्हेंने खिलाफत अंदूलन चलाने की मुहिम को जारी रखने की का प्रयास प्रारंब कर दिया इसलिए इसका अखिल भारतिय खिलापे समित की स्थापना की गई जो पूरी दरीके से अंग्रेजों के विरुद अपने आक्रोश को प्रकट करने के लिए बनाई गई एक मुसलिम संस्था थी दूसरा भारतिय मुसल्मानों का असंतोश अपने चरम सीमा पर पहुँच गया था दूसरा जो इसका प्रफवाद था वो ये था कि खिलापत अंदोलन ने एक ऐसी आवाज उठाई जिसकी बज़े से जो भारतिय मुसल्मान थे उनमें एक असंतोश जो था जो अंग्रेजों के प्रती जो उनका विश्वास था उसके प्रती जो असंतोश था वो अपने चरम सीमा प अपने चरमोत कश्ष पर पहुँच गया तो उसका परिणाम क्या हुआ कि जो जनता थी वो सरकार के विरोध्य पूरी तरीके से असयोग की नीती अपनाने के लिए पूरी तरह से खड़ी हो गई और उसने किसी भी तरह से सरकार को सहोग करना बंद कर दिया और इस तरीके स से देखा जाए तो खिलाफत आंदोलन का ही प्रभाव था कि असयोग आंदोलन की शुरुआत हुई डिसंबर से 1920 में कांग्रीश की नागपुर अधिवेशन में विजय रागवाचारी के अधिक्षता में सुराजी के साथ साथ खिलाफत आंदोलन ने भी अपनी एक मजब और सुराजी के साथ साथ एक खिलाफत आंदोलन जैसा शब्द भी जोड़ लिया गया और जो सुराजी जो अपनाने की जब बात कही गई तो उसमें एक शब्द निकल करके आया था कि अब हम भारतिये नागरिक जो है या भारतिये जो जनता है वो किसी भी तरीके से अंग जोग आंदोलन था वो खिलाफत आंदोलन का ही एक दूसरा रोग था क्योंकि खिलाफत भी एक ऐसा ही आंदोलन था जो अंग्रेजों के खिलाफ हो गए थे उनको किसी भी तरीके से उनको सयोग प्रदान नहीं करना चाहते थे और उन्होंने उसे नाम दिया था खिलाफत आंदूलन ऐसे ही भारतियों द्वारा प्रकट किया गया अपना असदोश इस तरीके से सामने आया कि उन्होंने स्वराज जी की मांग करते हुए एक असहोग करने की नीती भी बना डाली और धीरे धीरे वो अंग्रे सरकार को असहोग करने की दिशा में अपने आपको आगे बढ़ानया प्राहरंब कर दिया तो यह थे कुछ ऐसे प्रफाव जिसकी जोग खिलाफत आंदूलन के रूप में सामने आये थे अगर हम देखें तो कहीं ने कहीं खिलाफत आंदूलन और जो स्वराज जो आंदूलन था वो एक दूसरे के साथ मिले हुए ऐसी चीजे थी जो पूरी तरीके से जो खिलाफत आंदूलन था उसी के प्रफाव के रूप में भारतिय जन्ता ने अंग्रेजों के सामने प्रकट किया और सुराजी की मांग के साथ साथ असयोग करने का भी उन्होंने अपने उसमें मन बना लिया और बटे सरकार को असयोग करने के लिए उन्होंने अपनी शुरुआत कर दी असहयोग अंदोलन के रूप में, तो अब जो नेक्स हम दूरुसरी क्लास में जो हम बात करेंगे, वो इसी से सम्मंदित एक और अंदोलन है, जो गांधी जी दारा चलाया गया था, असहयोग अंदोलन, हम उसके बारे में अब अगली क्ल